हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं AVISHA आनंद एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam express पे स्वागत करती हूँ। तो मुझे उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे, प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी, क्योंकि यहाँ पे हम लोग आपके लिए प्रैक्टिस सेशन लेकर ही आते हैं। साथ ही साथ मुझे उम्मीद है ऐसा कि आप लोग घर जाके भी प्रैक्टिस करते होंगे। मैं और विक्रम सर और बाकी मैम जो भी है, सारी प्रैक्टिस सेशन आप लोगों के लिए आती हैं और आप लोग खुद से प्रैक्टिस किया करो कुछ घर की, बाकी घर पर बाकी जो भी है बेसिक की क्लासेस वो आपकी होती हैं, आप लोग देख लो, लिंक सबका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको प्लेलिस्ट में सारी चीजें मिल जाएंगी एक जगह। अर्थमेटिक के कई सारे क्वेश्चन मैंने करा रखे हैं, सारे बेसिक के लेक्चर, वहां पे चीजें बिल्कुल बेसिक से थोड़ा हाई लेवल तक गई हैं और मैं अभी एडवांस करा रही हूँ। तो जिस भी बच्चे को एडवांस में इश्यूज हैं, ट्रायंगल वगैरह, लाइन एंगल, तो वहां से देख सकता है, पैरेलली वो भी क्लासेस आपकी चल रही हैं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं फिर हम लोग देरी ना करते हुए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना। इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक कर दो, शेयर कर दो, अभी लाइक करो ना करो बट शेयर कर दो, बट लाइक भी कर देना बीच बीच में, ठीक है। तो शेयर कर दो सबसे पहले, जिससे कि सभी लोग, सारे बच्चे और भी जो भी हैं इधर उधर भटके बोले, वो लोग भी हमसे जुड़ जाएं और स्टार्ट कर दे प्रैक्टिस करना। स्टार्ट करें, चलो पहला क्वेश्चन आ गया होगा आप लोग पे। पहला क्वेश्चन देखो, पढ़ो और उसको सॉल्व करो। क्या कह रहा है, at what annual rate of compound interest compounded semi annually, ठीक है, will 57600 become 72900 in 1 year, ठीक है। अब देखो बात कही है सेमी एनुअली की, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपसे पूछ रहा है और कब से पूछा है, तो भैया सेमी एनुअली है और कितना हो जा रहा है, 57,600 से कितना हो जा रहा है, 72900, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपने मेरे प्रैक्टिस सेशन देख रखा होगा, तो मैंने बहुत अच्छे तरीके से दो मेथड बता रखे हैं। अभी हम लोग जो हम लोग फॉलो करते हैं उसी से वे में जाएंगे, बाकी वो सारे मेथड आपको देखने होंगे, तो उसके लिए आपको पहले से देख लेना। मैं चीजें बता रखी हूँ कि कैसे ये एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है। अब देखो कितना हो जा रहा है, तो 72900 900, भाई फाइनल में इतना ही हो रहा है ना। और स्टार्टिंग में था कितना प्रिंसिपल अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट कितना था, 57600, 57600, ठीक है। ये 00 से ये 00 आप लोग कट कर दोगे, ये आपका रेशियो, ये कितना आपका अमाउंट था और ये आपका प्रिंसिपल है, ठीक है, कर दोगे। अब देखो बात हुई है किसकी, एक साल की, ठीक है, बोला है ना सेमी इन 1 ईयर, ठीक है। लेकिन बात कहा है इसमें सेमी एनुअली, मतलब 6-6 महीने पे कंपाउंड इंटरेस्ट बन रहा है। इसका क्या मतलब है, अगर पूरा एक साल है 12 महीने, 12 मंथ है एक साल, ठीक है। अब 6-6 महीने पे बन रहा है कंपाउंड, तो आपकी एक से यहाँ 6 महीने की और यहाँ से यहाँ 6 महीने की, तो यहाँ पे कितनी साइकिल बनी टोटल, 2 साइकिल, 2 साइकिल बन गई है ना, ठीक है। मतलब कि ये आपको जितनी भी साइकिल यहाँ पे बनती है, 2 साइकिल यहाँ बनी है, तो उसका आप लोग क्या करोगे, अंडर रूट ले लोगे, ठीक है, रूट में ले लोगे वैल्यू, ठीक है, ये क्या करोगे 2, ठीक है, अंडर रूट में ले लोगे। अगर सपोज यहाँ 3 साइकिल बनती तो क्यूब रूट ले लेते, 4 साइकिल बनती तो रूट में 4 यहाँ पे लिख देते, ठीक है। तो जितनी साइकिल बनेगी यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग आप लोग कर देना, ठीक है। अब देखो तो ये आप क्यूब रूट लोगे तो ध्यान से देखो ये किसका स्क्वायर है, 729 और ये 556, 25 25 626, ठीक है, 625, 626, 729, तो ये आपका 25 26 27 का स्क्वायर है, ठीक है। और ये आपका 443, 440, 500, 576, तो ये आपका ध्यान से देखोगे 24 का स्क्वायर है, ठीक है। तो अमाउंट और प्रिंसिपल यहाँ से क्या आ गया, 27 और 24, सभी को क्लियर है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, तो रेट यहाँ से क्या है, ये रेट परसेंटेज, तो भैया 24 से अमाउंट हुआ कितना है, 27, ठीक है। कितना बड़ा है, 4 5 6 7, 3 बड़ा है ना, ठीक है, 3 बड़ा है, तो 3 किसमें बड़ा है, 24 पे, इंटू 100 कर दोगे तो कितना हो गया, 8 8 3 का 24, ठीक है। तो कितना हो जाएगा यहाँ से आपका 25/2, मतलब 12.5%, कितना हो जाएगा 25/2%, ठीक है। लेकिन ये 25/2 है क्या, जब सेमी एनुअली 2 साइकिल है, ठीक है, तो अगर हम लोग ये जब हम 2 ईयरली इस तरह का है, लेकिन यहाँ पे सेमी एनुअली की बात हुई है ना, तो जो एक्चुअल आपका रेट इंटरेस्ट रहा होगा वो क्या रहा होगा, एक्चुअल रेट इंटरेस्ट क्या रहा होगा, ये एक्चुअल है, एक्चुअल रेट परसेंटेज क्या रहा होगा, तो ये तो भाई 25/2% कब था, 2 साइकिल, ठीक है। एक्चुअल क्या रहा होगा आपका, इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा आपका 25%। क्यों मल्टीप्लाई किए 2 से, क्योंकि हमें बोला है सेमी एनुअली, ठीक है, कंपाउंड सेमी एनुअली करने को बोला है। वैसे भी अगर आपको नहीं समझ में आती ये चीजें तो जो क्या करना आप लोग, जो भी टाइम दे रखा होगा, सेमी बात किया है तो टाइम को दोगुना कर देना, ठीक है, और आप रेट क्या करोगे उसका आधा कर दोगे, तो रेट आधा करने के बाद ही तो ये होता है ना फंक्शन, तो यहाँ पे रेट आधा करके वैल्यू आई है, आपको करना क्या फाइनल रेट, तो इसको लाने के लिए 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा फाइनल क्या आपका 25%, ठीक है। अब मान लो ऐसे ही 3 साइकिल हो, 3 साइकिल अगर आपकी हो तो उस टाइम में क्या करोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे 3 से टाइम को, ठीक है, और यहाँ पे बाई 3 कर दोगे। जैसे यहाँ पे फाइनल जो आपका रेट दिया रहेगा उसको बाई 3 करोगे तब जाके यहाँ पे आओगे आप, फिर फर्दर प्रोसीड करोगे, ठीक है। तो जो भी आपका गिवन रहेगा, क्वार्टरली गिवन होगा तो 4 से मल्टीप्लाई टाइम को कर दोगे और आप लोग रेट को क्या करोगे, डिवाइड कर दोगे 4 से, ठीक है। तो जो भी आपको गिवन रहेगा उसके अकॉर्डिंग आप लोग ऑपरेशन परफॉर्म कर लोगे। I hope ये आपको समझ में आया होगा। और ये अपॉन में हम लोग डायरेक्ट कैसे कर दिए, क्योंकि ये सक्सेसिव का केस है, डायरेक्ट कैसे कर दिए, चलो एक बार देख लो, मैं बता देती हूँ। आपका होता क्या, amount is equal to principal in bracket में 1 प्लस r by 100 whole की पावर t, यही तो होता है, ठीक है। अब यहाँ पे 2 साइकिल थी, टाइम हमारा क्या हो गया तो 2, ठीक है। ये आपका अमाउंट इधर जाके प्रिंसिपल अपॉन में चला जाएगा। अब इसको हम लोग क्या कर रहे थे, इसी को तो अंडर रूट लिए थे, ठीक है, अंडर रूट ले लोगे तो ये स्क्वायर हट जाएगा, तो इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे अंडर रूट ले लिया था और अमाउंट और प्रिंसिपल का डायरेक्ट यहाँ से रेशियो से हमने कंपैरिजन करके कर दिया था, आपका रेट निकाल लिया था। ठीक है, तो चाहे आप लोग फॉर्मूले से करो या फिर कंपैरिजन करके डायरेक्ट निकाल लो, तो आप लोग को जैसा सूटेबल लगे वैसा कर लो, लेकिन डायरेक्ट करोगे तो आप लोग का टाइम बहुत ज्यादा सेव होगा। ठीक है, आगे बढ़े, चलो next question. If the length of the rectangle is doubled, what change should be made to its breadth so that its area remains the same? ठीक है, अब देखो लेंथ आपकी डबल कर दी गई है, लेंथ एक होता है लेंथ रेक्टेंगल में, एक होता है ब्रेथ। ठीक है, एरिया होता क्या है, एरिया आपका होता क्या है, लेंथ इनटू ब्रेथ। ठीक है, यही होता है। अब मान लो लेंथ आपका कितना था, 1 है। ठीक है, लेंथ आपका कितना था 1 और ब्रेथ भी आपका कितना था 1 था। ठीक है, तो length into breadth 1:1 is equal to क्या, एरिया क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा। ठीक है, अब क्या कह रहा है, लेंथ को उसने डबल किया है, मतलब डबल कर दिया लेंथ को, लेकिन हमें एरिया को सेम रखना है, रिमेन कांस्टेंट। ठीक है, तो हमें ब्रेथ में क्या चेंज करना पड़ेगा, ब्रेथ में क्या चेंज करना पड़ेगा, तो हम जानते हैं length into breadth is equal to area जाता है, that is 1, जो हमारा एक ही रखना है। लेंथ हमारा क्या है 2 है, तो ब्रेथ क्या हो जाएगा 1/2, मतलब ब्रेथ होते वो कितना जाएगा, तो पहले एक था तो आधा हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया। वैसे भी दो चीजें हैं, एक अगर आपकी दो गुना हो रही है तो अगर पूरा सेम रखने के लिए दूसरे को आपको आधा करना पड़ेगा। क्लियर हुआ ये कंसेप्ट, समझ में आया कहाँ से आया, तो ब्रेथ को आपको हाफ करना पड़ेगा। ठीक है, आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर से आ जाओ थर्ड क्वेश्चन पे। देखो थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो जल्दी से करो आप लोग आंसर बताओ। If x minus 1 and x plus 2 are factors of ax cube plus 3x square plus bx, then the values of a and b। ठीक है, चलो तो अगर फैक्टर्स है x minus 1 और x plus 2, x minus 1 और x plus 2 अगर फैक्टर्स हैं तो मतलब x is equal to 1 and x is equal to -2 रखने पे ये आपका जो गिवन इक्वेशन है वो सेटिस्फाइड कर जाएगा। ठीक है, वैल्यूज ये रखने पे ये आपका जो गिवन इक्वेशन है वो सेटिस्फाइड कर जाएगा। क्या equation, ax cube plus 3x square plus bx। ठीक है, तो आप लोग एक बार x is equal to 1 रख लो, एक बार x is equal to -2 रख लो और आप लोग सॉल्व कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। चलो हम लोग कर देते हैं। ठीक है, अब x is equal to ये फैक्टर्स हैं, that means अगर आप x is equal to 1 रखोगे तो ये आपका इक्वेशन 0 के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, अगर आप लोग 1 पुट करते हो, ये -1 और क्या है, एक मिनट देख लें हम, हाँ ये आपका x minus, ये आप लोग देखना हिंदी में x minus 1 given है, ठीक है, बट आपका होगा क्या, x plus 1 होगा, और आपका इंग्लिश में x minus 1 दे रखा है, तो x plus 1 है जो मेन क्वेश्चन है, ठीक है, उसमें x plus 1 है, तो आप लोग इसको सही कर लो। X plus 1 है, x is equal to -1 हो गया, ठीक है, x is equal to -2 यहाँ पे। अब -1 और -2 पुट कर दो आप लोग और a b की वैल्यू निकाल दो। तो -1 करेंगे हम लोग, ये हमारा आएगा माइनस ए, ये हमारा आ जाएगा 3 और ये हमारा आ जाएगा माइनस का b is equal to 0 आ जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपका 1 रखने पे इक्वेशन सेटिस्फाइड कर दे रही। पुट यहाँ पे हम लोग लिख दे रहे हैं put x is equal to -1, ठीक है। अब देखो तो यहाँ से आ गया हमारा a plus b is equal to 3, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन है, ठीक है। अब पुट करो x is equal to -2 और इसको इक्वेट कर दो 0 से। -2 जब आप रखोगे तो यहाँ पे माइनस का 2 दूनी 4 दूनी 8 माइनस 8a और यहाँ पे क्या आ जाएगा 2 दूनी 4 3 12 प्लस 12 is और माइनस का यहाँ पे 2b is equal to 0, यही आएगा ना, ठीक है। तो आप लोग इसको सॉल्व करोगे तो 4a plus b is equal to 6 आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। अब आप लोग b के वैल्यू पुट कर दो, b की वैल्यू पुट कर दो यहाँ से, या फिर 1 और 2 को जब सॉल्व करोगे b की वैल्यू पुट कर दो यहाँ से, तो क्या लिखो, उसे लिख सकते हो 3 माइनस ए लिख सकते हो इसको b को, ठीक है। यहाँ से b is equal to 3 minus a, ठीक है। तो यहाँ से पुट कर दिया वैल्यू is equal to 6 हो गया। अब आपका हो क्या गया यहाँ से वैल्यू 2 में से 1 गया तो आपका 3a is equal to 3 हो जाएगा। यहाँ से a की वैल्यू आपकी क्या आ गई, 1 आ गई, 1 आ गई ना, ठीक है। अब a की वैल्यू अगर 1 आ गई तो b is equal to क्या है, 3 minus a that is 3 minus 1, तो b की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी 2। तो आपका पूछा क्या था, a और b की वैल्यू ही पूछी थी, तो आपके a की वैल्यू आ गई यहाँ से 1, b की वैल्यू आ गई आपकी क्या 2, ठीक है। तो जो आपको गिवन होगा इक्वेशन फैक्टर्स उसको आप लोग पुट कर देना और 0 के इक्वेट कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। चलो आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन। तीसरे क्वेश्चन पे आ जाओ फटाक से। जो भी नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरा चौथा पांचवा जो भी है, आप लोग क्वेश्चन नंबर पे ध्यान मत दो, बस आप लोग सॉल्व करने पे देखो फोकस रहो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, तो find out the HCF of 12, 39, 54, ठीक है। 12, 39 और 54, 12, 39 और 54, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर मतलब इन तो तीनों में कॉमन हो और वो हाईएस्ट नंबर ऐसा कौन सा है, ठीक है। ध्यान से देखो, 12 है, क्या लिखोगे, 3 चौके 12, ठीक है। इसको क्या लिखोगे, 13 3 39, और इसको क्या लिखोगे, 3 इंटू 3 कम 3 4 8 3 24, ठीक है। तो अब कुछ और काम कॉमन है क्या, 4, 13 और 18 में कुछ कॉमन है और नहीं है ना, तो आपका HCF की वैल्यू क्या आ जाएगा 3, मतलब 3 ही हमारा ऐसा नंबर है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, 3 ऐसा नंबर है जो कि हाईएस्ट इन तीनों में कॉमन है, ठीक है। एक तो एक है, ठीक है, और एक दूसरा क्या है 3, ठीक है।
तो 3 हाईएस्ट पूछा है तो 3 क्या आपका होगा नंबर जो कि आपका तीनों में कॉमन होगा। HCF इसकी क्या आ जाएगी, 3 आ जाएगी। आगे बढ़ो जल्दी से, नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा क्या कह रहा है, radius of solid spherical ball with volume 38808 is, ठीक है। तो वॉल्यूम दे रखा है आपको स्फेरिकल का, तो पहले आप बताओ स्फेयर का वॉल्यूम क्या होता है, स्फेयर वॉल्यूम ऑफ स्फेयर है ना, वॉल्यूम ऑफ स्फेयर क्या होता है, 4/3 पाई आर क्यूब। Are क्या है, रेडियस है आपका, ठीक है। तो इसकी वैल्यू आपको दे रखी है 4/3 pi r cube is equal to 3, क्या गिवन है, 8808। और आपसे पूछ क्या रखा है, तो आपसे पूछा रेडियस, तो रेडियस आप लोग यहाँ से आर की वैल्यू पूछी है तो फाइंड आउट कर लो, 08 इंटू 3 अपॉन 4 इंटू ये पाई की वैल्यू रख लो 22 इंटू 7, ठीक है। पाई की वैल्यू आप लोगों को पता है ना 22/7 होती है, रख लो, कट करो, ये 4 से कट करोगे 9 चौके 36, 37 38, 7 चौके 28, ठीक है, 0 4 दूनी 8। अब ये 2 से कट करो 11 बार में 2 से, 2 चौके 8, 1 9, 2 8 16, 1 17, 2 5 10, 2 1 2, 11 से कट करो 11 चौके 44, 1 45 और 11 1 मिनट, 11 चौके 44, 4 48, ठीक है। फिर 11 चौके 44, 1 45, 11 1 11, ठीक है। आर क्यूब क्या हो जाएगा, ये 441 क्या होता है, 21 का स्क्वायर, 21 21 441 और ये 7 तिरक 21, ठीक है। 21 गुणे 21 गुणे 21, तो आपके आर की वैल्यू क्या आ गई 21, that means radius क्या आ गया आपका 21। क्लियर है सभी को? सभी को क्लियर है ना? आगे बढ़े, ठीक है। इसके लिए आपको बस फॉर्मूला पता होता तो आप लोग इजीली इसको कैलकुलेट कर लेते, ठीक है। इसलिए मैं बोलती हूँ एडवांस पोर्शन सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला अगर आप लोग कर लो तब भी बहुत हद तक क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। Mean of the first 10 odd natural number, ठीक है। पहले 10 नेचुरल नंबर का आपको मीन बताना है, ऑड नेचुरल नंबर। तो पहले देखो ऑड होता क्या है, चलो मैं आपको पहले बता देती हूँ। Sum of n natural number, n natural number क्या होता है, n into n plus 1 divide by 2, ठीक है। अब देखो sum of n even natural number, even natural number क्या होता है, तो ये होता है n into n plus 1, ठीक है। Sum of odd n natural number, ठीक है, even n natural number sum of odd n natural number, ये क्या होता है आपका, तो सम होता है n square, ठीक है। तो ये आप लोग फॉर्मूला लिख लो। अब यही पूछोगे कि अगर average of n natural number, तो भैया एवरेज क्या हो गया, तो जितने टोटल नंबर है n number n से डिवाइड कर दोगे, मतलब एवरेज बचेगा क्या, n plus 1 divide by 2। क्यों? क्योंकि अगर आप लोग n से यहाँ डिवाइड करोगे तो n से ये n cancel हो जाएगा, तो बचेगा क्या आपका n plus 1 by 2, ठीक है। उसी तरीके से average of sum of नहीं, average of n natural number, ठीक है, n even natural number, तो ये क्या हो जाएगा n plus 1, ठीक है। क्यों? क्योंकि n से डिवाइड करोगे n n cancel हो जाएगा। उसी तरीके से average of first odd n natural number, odd n natural number वो क्या हो जाएगा n square by n is equal to n, ठीक है। तो ये फॉर्मूले हैं कुछ आपके 1 2 3 4 5 6, इसको आप लोग याद कर लो, ठीक है। अब देखो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या कह रहा कि फर्स्ट 10 ऑड नेचुरल नंबर का सम, मीन, सॉरी मीन मतलब एवरेज, ठीक है। तो आपको पता है क्या एवरेज मैंने अभी बताया, average of first odd n natural number, तो यहाँ से पूछा है total n square by n हो जाएगा, ठीक है। तो टोटल हो कितना जाएगा, तो पहले 10 का पूछा है n का, तो 10 ही आपका क्या हो जाएगा, क्योंकि आपके n की वैल्यू क्या है 10 है, ठीक है। तो आपका जो आंसर आएगा क्या आएगा 10। Mean of first 10 odd natural number आपका यहाँ से क्या आ जाएगा 10 आ जाएगा। या फिर आप लोग क्या करो भाई, सॉल्व करो, आपका पूछा है क्या फर्स्ट 10 ऑड नेचुरल नंबर, ठीक है, क्या है 1 + 3 + 5 + डॉट डॉट, अब 10 नंबर ऐसे लो और आप लोग सॉल्व कर लेना, तो आपका उसका मीन पूछा है तो आप लोग देखना उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी 10 ही आएगी, ठीक है। उसकी वैल्यू हमेशा 10 आएगी। अब यहीं पर अगर 12 होता फर्स्ट 12 का, सॉरी 13 का, तो 13 आता, फर्स्ट 15 का 15 आता, फर्स्ट 19 का 19 आता, पहले 99 संख्याओं का, पहले ऑड 99, ठीक है, तो पहले ऑड 99 का आता तो उसका भी 99 आ जाता। तो देखो पूछा कि क्वेश्चन पे ध्यान देना, first n odd natural number, ठीक है, तो उस केस में n रहेगा, इवन का n + 1 हो जाएगा। अगर सिर्फ और सिर्फ average of n natural number पूछेगा तो n + 1/2 हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप लोग इसको यहाँ पे फॉर्मूले से इजीली सॉल्व कर सकते हो। चलो आगे बढ़ो नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये फॉर्मूले आप लोग याद कर लेना, कहीं लिख लेना अपनी कॉपी में, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, the average salary of husband and wife is 65,000 and the ratio of their salaries is 15/11, ठीक है। हस्बैंड वाइफ, एक हस्बैंड और वाइफ है, उसके सैलरी का रेशियो दे रखा है और एवरेज दे रखा है हस्बैंड और वाइफ की सैलरी का, हस्बैंड और वाइफ की सैलरी का एवरेज दे रखा है कितना, तो एवरेज है 65,000, तो सम कितना हो जाएगा, 2 से मल्टीप्लाई कर दोगे, यही तो सम हो जाएगा ना, ठीक है। अब आपसे पूछा क्या है, how much is the salary of wife, ठीक है, तो वाइफ की सैलरी। अब टोटल यहाँ पे हस्बैंड और वाइफ का है कितना, तो हस्बैंड और वाइफ का है कितना 15 + 11 that is 67।
सॉरी क्या मैं कर रही हूँ, 15 और 11 ऐड करोगे तो 27 आएगा ना, ठीक है, तो 27, ठीक है। अब इसी 27 की वैल्यू ही क्या दे रखी है आपको, 65000 इंटू 2, और आपसे पूछा क्या 11 की वैल्यू, तो आपका क्या हो जाएगा, 11 की वैल्यू क्या हो जाएगी, नेक्स्ट स्टेप में हम लोग लिख लेते हैं 65,000 इंटू 2 अपॉन 27 इंटू 11। तो ऑप्शन आपका जो भी आंसर होगा 11 का मल्टीपल हो जाएगा, या फिर आप लोग इसको क्या करना, सॉल्व कर देना, तो आपका क्या आएगा, ये देखो 27 ही 26 होगा, 15 5 1 6 और 1 2, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ भी 26 और यहाँ भी 26। अब काट दो, 13 दूनी 26, 13 25 65। मैं वही सोच रही थी कि कट क्यों नहीं रहा है, तो जब गलत करेंगे हम लोग सॉल्व तो कैसे कटेगा, है ना। चलो क्या आ गया आपका 55,000 रुपए उसके वाइफ की सैलरी थी, ठीक है। हस्बैंड की पूछेगा तो आप लोग माइनस कर देना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ फिर से। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, जल्दी से आ जाओ। Each interior angle of a regular polygon is 140 degree, find the number of sides of the polygon, ठीक है। अब आपको पता है कि ईच इंटीरियर एंगल क्या होता है रेगुलर पॉलीगन का, तो 180 डिग्री n minus 2 upon n, ठीक है, ये आपका ईच इंटीरियर एंगल होता है। ईच एक्सटीरियर एंगल क्या हो जाता है, ईच एक्सटीरियर एंगल तो ये होता है 360 बाई n, ठीक है। तो आप लोग देख लेना। अब इसकी वैल्यू क्या दे रखी है, इसकी वैल्यू दे रखी है 140। ये मैंने आपको करा रखा है पिछले प्रैक्टिस सेशन में, सारी चीजें लिखवा रखी है, तो आपको यहाँ से n की वैल्यू बतानी है, ठीक है, n की वैल्यू बतानी है, तो आप लोग कर लो सॉल्व। ये 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा और 2 7 14 और ये 2 9 18, ठीक है। आपका ये क्या आ जाएगा, सॉल्व करोगे 9n minus 18 is equal to 7n, ठीक है, 2n is equal to 18, n की वैल्यू क्या आ जाएगी 9, मतलब नंबर ऑफ साइड्स आपका क्या आ जाएगा 9, ठीक है। पॉलीगन में कितने साइड्स है n, ठीक है। अब मान लो डायगोनल पूछेगा, डायगोनल क्या होता है n into n minus 3 divide by 2, ठीक है। तो ये आप लोग कुछ फॉर्मुलेज है उसको लिख लो। ईच इंटीरियर एंगल का फॉर्मूला होता है, ईच एक्सटीरियर एंगल का 360 बाई n, diagonal पूछेगा तो n into n minus 3 divide by 2, n क्या है नंबर ऑफ साइड्स, ठीक है, number of sides of polygon. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप पे आ गया होगा, आप लोग उसको देखो जल्दी से सॉल्व करो फटाक से। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, a student must score 40% marks to pass an examination, ठीक है। अब क्या कह रहा है, he gets 70 marks and fail by 20 marks, ठीक है। तो 70 नंबर प्राप्त किया है और 20 नंबर से फेल है, ठीक है। तो टोटल पासिंग मार्क्स कितना है, मैं पूछूं पासिंग मार्क्स आप क्या बोलोगे, 70 नंबर भैया उसने प्राप्त किया है, ठीक है, और 20 नंबर से फेल है, तो दोनों ऐड कर दो तो मतलब 90 नंबर उसका क्या आ जाएगा, हमें ये पता चल गया कि 90 नंबर पासिंग मार्क्स है, ठीक है। अब बोल रहा है कि passing marks student must score 40% marks to pass in examination, ठीक है। तो पासिंग मार्क्स की वैल्यू ही क्या दे रहा है कि 40% है ना, है ना, बोला है ना इसमें 40% आपका क्या है, पासिंग मार्क्स है, ठीक है। तो मतलब 40% की वैल्यू ही आपको क्या दे रखी है, 90। आपका पासिंग मार्क्स है कितना, 90 है, और 40% बोला है कि पाएगा तो वो पास हो जाएगा, ठीक है। मतलब 90 नंबर पाएगा तो पास हो जाएगा, मतलब 40% पाएगा तो वो पास हो जाएगा, बात एक ही है, ठीक है। मतलब 40% की वैल्यू 90 है। अब पूछा क्या है, फाइंड the maximum marks, तो मैक्सिमम मार्क्स होगा कितना, 100%, तो 40% की वैल्यू 90 है, 100% की वैल्यू आपसे पूछ रखी है। तो या तो आपसे पूछे कि टोटल कितने नंबर का था एग्जाम, वो भी बात यही है, और ये पूछ लेते ये भी बात यही है। 4 से काट दो 25 बार में, 25 नामा कितना हो जाएगा, 225। तो 225 का टोटल एग्जामिनेशन क्या था, ठीक है, टोटल 225 नंबर का एग्जाम था। क्लियर, आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पे फट से आ जाओ। क्या कह रहा है क्वेश्चन देखो, A man bought a number of apples at 5 for 50 rupees and equal number at 6 for 50 rupees. ठीक है, if he sells them at 11 for 100, what would be his percentage profit or loss? ठीक है, तो उसको प्रॉफिट क्या होगा या लॉस होगा, क्या होगा, जो भी आपको बताना है। चलो करते हैं। तो भैया 5 एप्पल खरीदा है 50 रुपए में, 5 एप्पल खरीदा है 50 रुपए में, ठीक है। एक एप्पल का मूल्य क्या हो जाएगा, 10 रुपए, 10 रुपए। सभी को क्लियर है, ठीक है। अब देखो क्या कह रहा है, ये तो हमारा हो गया पहला कंडीशन। फिर मान लो दुकानदार है, वेंडर है, जाता है पहले पे जाता है तो उसको इस हिसाब से मिलता है, फिर दूसरे के पास जाता है तो उसको दूसरी डील प्राप्त होती है कि भैया 6 रुपए में 6 एप्पल खरीदे हैं उसने, दूसरी डील में 6 एप्पल खरीदे हैं, कितने रुपए में, तो उसमें 6 एप्पल खरीद लिए भाई 50 रुपए में, ठीक है। सस्ती डील मिल जाती है तो 6 एप्पल खरीद लेता है 50 रुपए में, तो मतलब 3 एप्पल खरीदा उसने कितने रुपए में, 25 रुपए में, ठीक है, क्लियर। अब देखो बोल रहा है कि इस डील में और इस डील में दोनों में इक्वल नंबर ऑफ एप्पल खरीदे हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर 3 एप्पल खरीदे हैं तो यहाँ भी हम लोग 3 एप्पल खरीदवा देते हैं भाई, ठीक है। तो यहाँ पे 3 एप्पल कितने रुपए में खरीदेगा, 30 रुपए में, ठीक है। तो टोटल उसको कॉस्ट कितना लगा है, टोटल कॉस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ 3 एप्पल, यहाँ 3 एप्पल, मतलब टोटल 6 एप्पल, और लगा कितना है तो यहाँ पहले में 30 रुपए और दूसरे में 25 रुपए, ठीक है। तो 6 एप्पल का मूल्य कितना लगा है, 55 रुपए, ठीक है। अब देखो बेच कितने में रहा है, तो बेच रहा है 11 फॉर 100 रुपीज, ठीक है। तो 11 एप्पल वो 100 रुपए में बेच रहा है, ठीक है। खरीद रहा है 6 एप्पल 55 रुपए में, बेच रहा है 11 एप्पल 100 रुपए में। अब एक बात बताओ, आपके पास टोटल जितना रहेगा उतना ही तो सामान बेचोगे, है कि नहीं, ठीक है। तो मतलब हमें जो क्वांटिटी है एप्पल की दोनों सेम करनी पड़ेगी, ठीक है। तो जितना खरीदा उतना टोटल बेचेगा, ठीक है। तो दोनों क्वांटिटी हमें सेम करनी पड़ेगी, तो कर लो। तो इसको क्या करोगे, 11 से मल्टीप्लाई कर दोगे, यहाँ भी 11 से कितना जाएगा 5, 5 5 10 और 6, ठीक है। और ये 66, मतलब 66 एप्पल खरीदा है उसने 605 रुपए में। ये है हमारा कॉस्ट प्राइस। और सेलिंग प्राइस ये है, 11 एप्पल 100 रुपए के मूल्य से खरीदा, तो इसको 6 से मल्टीप्लाई कर दोगे, मतलब पता चल गया 66 एप्पल उसने बेचा कितने में, 600 रुपए में, ठीक है। अब देखो खरीदा है 605 में, बेच रहा है 600 रुपए में, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस है ये 66 एप्पल 600 में बेच रहा है, खरीदा है 605 में। तो उसको ओवरऑल क्या हुआ, प्रॉफिट या लॉस बताओ भाई। खरीद रहा है 605 में, बेच रहा है 600 रुपए में, कम में बेच रहा है, तो मतलब लॉस हुआ, ठीक है। तो लॉस हुआ, लॉस परसेंटेज कितने का हुआ, तो भाई डिफरेंस कितने का, 5 रुपए का। 5 रुपए का डिफरेंस है कितने, किस पे, कॉस्ट प्राइस पे। तो कॉस्ट प्राइस क्या थी, 605 रुपए इंटू 100 कर दो, 12 25 60, 5 1 5, आपका क्या आ गया 100 अपॉन 121% इतने का उसको क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। अब आपको देखो दे रखा है, हाँ 100 अपॉन 121% इसी फॉर्म में है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, इतना परसेंट उसका लॉस हो जाएगा। सभी को क्लियर है ये चीज? आगे बढ़े हम लोग। इस टाइप के क्वेश्चन में आपको जो नंबर है टोटल एप्पल्स का वो सेम करना होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आप पे आ गया होगा, देखो क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन। आप लोग देखो क्या कह रहा है, कितने हो गए हमारे क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप पे आ जाते हैं अब हम लोग। Simple interest on 50,000 at certain rate for 5 year is 20,000 rupees, ठीक है। तो आपसे पूछा क्या रेट, सिंपल सी बात है, सिंपल इंटरेस्ट हमें पता है क्या होता है, principal into rate into time upon 100, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट हमें मिल कितना रहा है, तो भैया मिल रहा है 20,000 रुपए। कितने पे मिल रहा है, तो भाई हमें मिल रहा है 50,000 पे 20,000 रुपए मिल रहा है। रेट हमें फाइंड आउट करनी है, 5 साल के लिए टाइम है, ठीक है। कर लोगे इजीली, 00 से 00 और ये 00 से ये 00, ठीक है। अब ये 5 और 5 5 25 से 4 बार में, तो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ गया, 8%। कितना आ गया आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट, 8%। क्लियर? आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, A shopkeeper bought 25 chairs from a manufacturer for 37500 and sold them at a profit equal to the selling price of 5 chair, ठीक है। Then the selling price of one chair is, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखो कैसे करोगे, तो क्या बोल रहा है कि 25 चेयर खरीदता है कितने रुपए में, 375, ठीक है, सॉरी 37500 रुपए में, ठीक है। तो देखो 25 चेयर खरीदता है वो कितने रुपए में, 37500, इतने रुपए में, ठीक है। 25 चेयर वो खरीदता है। एक मिनट रुक जाओ, ये आप लोगों को विजिबल है ना, चलो मैं फिर से लिख लेती हूँ। 25 चेयर खरीदता है वो 37500 रुपए में, ठीक है। तो एक चेयर कितने में खरीदेगा, तो 37500 अपॉन 25। अब आप लोग मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो, तो किससे करोगे, 25 से ही कर दें, चलो 5 25, 5 7 35 और ये 00 और ये 5 से फिर काट दो, 5 1 5, 6 7 5 25, ठीक है। कितना आ जाएगा 1500, मतलब एक चेयर का प्राइस कितना आ गया हमारा 1500 रुपए, ठीक है, आ गया ना, ठीक है। अब देखो ध्यान से, नेक्स्ट क्या कह रहा है, and sold them at a profit equal to the selling price of 5 chair, ठीक है। तो देखो selling price of 25 chair, भाई 25 चेयर खरीदा, 25 चेयर बेच रहा है कितने में, तो उसको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। भाई एक बात बताओ, 25 चेयर है, ठीक है, बेचेगा अगर सेलिंग प्राइस बेचेगा तो SP of 25 chair is equal to क्या होगी, तो पहले कॉस्ट प्राइस ऑफ 25 चेयर ये तो लगेगा ही लगेगा, प्लस उसको जो प्रॉफिट हो रहा है, यही होगा ना। बताओ आप लोग, सेलिंग प्राइस ऑफ 25 चेयर मतलब उसका विक्रय मूल्य is equal to क्या होगा, क्रय मूल्य ऑफ 25 चेयर प्लस प्रॉफिट जो भी हो रहा है, ठीक है, यही होगा। तो SP of 25 is equal to CP of 25, ठीक है, प्लस प्रॉफिट। अब प्रॉफिट दे रखा है, क्या है, तो प्रॉफिट है आपका, profit is equal to SP of 5 chair, ठीक है। तो प्रॉफिट is equal to क्या है, SP of 5 chair है, ठीक है। तो यहाँ पे SP SP एक साइड कर लो, तो एक चीज हमें पता चल जाएगा, CP of 25 chair ये is equal to किसके है, SP of 20 chair. क्या है, SP of 20 chair है। अब यहां से अगर हम लोग CP और SP का रेशियो निकालें, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का, तो क्या आ जाएगा, 5 चौके 20 और 5 25, 4/5 यहाँ से रेशियो आ गया, ठीक है। सभी को क्लियर है ये चीज, ठीक है। अब आपसे पूछा क्या है कि एक चेयर का सेलिंग प्राइस बताना है, ठीक है, सेलिंग प्राइस बताना है। तो देखो एक चेयर का यहाँ पे 1500 रुपए दे रहा है, ठीक है, मतलब अगर 4 की वैल्यू आपको क्या दे रखी है, 1500 रुपए, भाई कॉस्ट प्राइस सही तो है और यही आपका 1500 रुपए में दे रहा है, ठीक है। तो 4 की वैल्यू कितनी दे रखी है, 1500 रुपए। आपसे पूछा कि 5 की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, तो क्या हो जाएगी बताओ, कितने के मल्टीपल में, तो आप लोग 25 गुणे 15, 15 गुणे 25 के मल्टीपल में है, तो आपका जो selling price of SP of 1 chair हो जाएगा, SP of 1 chair वो भी क्या हो जाएगा, 5 गुणे 15 गुणे 25, वो भी 15 गुणे 25 के मल्टीपल में हो जाएगा। होगा कि नहीं बताओ, ठीक है। आप लोग सॉल्व कर लो, आप लोग सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, 25 25 125 और 125 गुणे 15 is equal to, मैं ये आप लोगों को विजिबल है कि नहीं बताओ, तो 125 को आप लोग क्या लिख सकते हो, 100 प्लस 25 इंटू 15, ठीक है, ये लिख सकते हो ना, is equal to 1500 plus 15 30 15 25 75 के 5 हाथ में आए 7, 15 दूनी 30 और 7 37, तो आपका क्या आ जाएगा 5 3 8 1875 रुपए। मतलब सेलिंग प्राइस ऑफ आपका वन चेयर पूछ रहा था ना, हाँ, तो selling price of one chair आपका क्या आ जाएगा 1875 रुपए। सभी को क्लियर है, चीजें क्लियर है कि कहाँ कैसे हुई, ठीक है। इसको मैं रब करती हूँ, जहां जिसको दिक्कत होगी वो हमारा बेसिक का लेक्चर हो रखा है कॉस्ट प्राइस का ये सब का, तो आप लोग वहां से चीजें देख सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, कहाँ है, एक मिनट, यहाँ पे हम लोग हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। A letter of English alphabet is chosen at random, probability of getting a vowel is. तो पहले ये बताओ टोटल आपके लेटर्स होते क्या हैं इंग्लिश अल्फाबेट में, बताओ टोटल हमारे कितने होते हैं इंग्लिश अल्फाबेट, टोटल हमारे कितने होते हैं, 26 होते हैं ना। अब वॉवेल उसमें कितने होते हैं, A E I O U, ठीक है, तो 5 हमारे वॉवेल होते हैं, ठीक है, बाकी टोटल 26 होते हैं, 5 वॉवेल। अब आपसे पूछ रहा है कि बताओ कि probability of getting a vowel, ठीक है, तो probability of getting a vowel आपका क्या हो जाएगा, क्या होगा बताओ। तो टोटल प्रोबेबिलिटी आपकी होती क्या है कि possible outcomes upon total number of outcomes, ठीक है। तो पॉसिबल भाई कितने पॉसिबल आउटकम्स हैं, 5, ठीक है, और upon total number of outcomes कितने हैं, तो 26, तो आपका प्रोबेबिलिटी क्या आ जाएगा 5/26। क्लियर है, आगे बढ़े, सभी को क्लियर है ना प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं। प्रोबेबिलिटी का ये सारा अगर आपको जरूरत है तो आप मेरे को कमेंट करके बताना, मैं आपको प्रोबेबिलिटी का एक लेक्चर ले लूंगी, ठीक है, एक्स्ट्रा आपके लिए। आपको जरूरत होगी तो आप लोग कमेंट करके हमें बताना या फिर टेलीग्राम के पे बता देना आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अ स्कूटर is travel, ठीक है, for 5 hour, the first half of the distance at 21 km per hour and the rest at 24 km per hour, find the distance travelled, ठीक है। तो डिस्टेंस ट्रैवल पूछ रखा है, ओके कर लेंगे हम लोग, ठीक है। देखो टोटल उसको ट्रैवल करने में 5 घंटे लग रहे हैं, ठीक है। मान लो x kilometre वो किस स्पीड से चला है भाई, पहले बोला है ना कि फर्स्ट हाफ और हाफ, तो टोटल डिस्टेंस पहले हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है, ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। टोटल डिस्टेंस हम लोग सपोज कर लेते हैं 2x, ठीक है। तो देखो पहला x half कितना हुआ x, दूसरा x half हो गया, ठीक है। पहला x जो है किस स्पीड से चल रहा है, तो चल रहा आपका 21 किलोमीटर प्रति घंटे से चल रहा है, और दूसरा x आपका 24 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा है। तो टाइम लग कितना रहा है आपको 5 घंटे, ठीक है भाई। आपका ये होता है ना speed is equal to distance upon time, या टाइम is equal to क्या हो जाएगा distance upon speed. Distance s है, x है, स्पीड 21, डिस्टेंस x, speed 24, total time 5, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकालो तो आप लोग टोटल यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई करके टोटल डिस्टेंस ट्रेवल निकाल लेना, कर लो। ये आपका क्या है 7 त्रिक 21 और ये आपका 12 दूनी 24, ठीक है। तो आपका एलसीएम क्या आ जाएगा यहाँ पे 21 और मल्टीप्लाई करोगे आप लोग तो ये आपका कितना 12 है ना, 12 दूनी 24, हाँ नहीं एक मिनट रुक जाओ, ये 12 नहीं एक मिनट, 3 दूनी 3 का है ना, 7 त्रिक 21, 8 तरीके 24, ठीक है। तो 21 गुणे 8 कर दो, ठीक है, मतलब 21 गुणे 8 ये आपका एलसीएम हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा 8x और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, तो ये आपका 8 तरीके 24 7, 7x, ठीक है। सॉल्व कर लेना आप लोग, आपका यही आएगा 15x is equal to 5 into 21 into 8 upon 15, ठीक है। तो आपको x की वैल्यू क्या आ जाएगी यहां से बताओ, 5 3 15 और 3 7 21, 7 बटे 56, ठीक है। x की वैल्यू यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट लिख दे रहे हैं, x is equal to क्या आ गई आपकी 56, ठीक है। अब आपको टोटल डिस्टेंस ट्रैवल 2x था, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल 2x क्या हो जाएगा, total distance travel 2x is equal to 2 into 56, 6 दूनी 12, 5 दूनी 10, 1 11, 112 किलोमीटर टोटल उसने क्या किया, ट्रैवल किया। क्लियर, आगे बढ़े, चलो सभी को समझ में आ गया है ना ये चीज कैसे हुआ। चलो टाइम एंड डिस्टेंस का भी बेसिक का मैंने लेक्चर ले रखा है, तो आप लोग नहीं जिसको भी समझ में क्लियर है वहां से देख सकते हो, वहां पे सारी चीजें मैंने बहुत अच्छे तरीके से A to Z सब कुछ करा रखा है बहुत अच्छे से, रेस वगैरह इनफैक्ट वो सब भी करा रखा है मैंने उसमें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, if a minus b is equal to 4, a minus b is equal to 4 दे रखा है and a square plus b square is equal to 10, a square plus b square is equal to 10 दे रखा है। तो आपसे पूछा क्या है, a cube minus b cube, ठीक है, a cube minus b cube. पहले ये बताओ आपको इसका फॉर्मूला होता है क्या a cube minus b cube का, तो आपका फॉर्मूला होता है a minus b A square plus B square plus AB, ठीक है। और यही अगर आपसे a cube plus b cube पूछ ले, इसका फॉर्मूला क्या होता है, a plus b, a square plus b square minus का ए बी, ठीक है। याद रखने के लिए यहाँ पे माइनस है तो यहाँ भी माइनस होगा, अंदर यहाँ पे प्लस हो जाएगा, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ प्लस होगा, अंदर यहाँ पे माइनस हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है a cube minus b cube और a cube plus b cube का रिस्पेक्टिवली। अब यहाँ से आप लोग सॉल्व कर लो, पुट कर लो वैल्यू, आपसे ये पूछा है तो आप लोग पुट कर लो वैल्यू, ठीक है। अब देखो यहां से पुट करोगे तो देखो a cube minus b cube is equal to a minus b, a minus b is equal to दे रखा 4 upon a square plus b square क्या दे रखा है 10 प्लस ए बी, हमें निकालना पड़ेगा ए बी। तो भाई ए माइनस बी का होल स्क्वायर देखोगे अगर आप करोगे तो क्या होता है, मैं यहीं पे कर दूं, ठीक है, स्क्वायर कर दो इसको, squaring both side, squaring both side, मैं यहीं पर कर दे रही हूँ, लिख दे रही हूँ, ठीक है, आप लोग देख लेना। तो क्या हो जाएगा, a square plus b square minus 2ab is equal to 16 हो जाएगा। अब a square plus b square की वैल्यू दे रखी है आपको 10, ठीक है, तो ये आपको 10 दे रखी है, minus 2ab is equal to 16, आपको वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, ए बी की वैल्यू क्या आ जाएगी बताओ, यहाँ पे ए बी की वैल्यू चाहिए ना। अब ये 10 है, इधर जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा 6, माइनस का इधर जाएगा तो आपका 3, माइनस की वैल्यू 3 आ जाएगी, ठीक है। तो आपका ये क्या आ जाएगा 4 10 माइनस 3 मतलब 4 इंटू 7, तो क्या आ जाएगा आपका आंसर 28, 28 आ जाएगा आपका आंसर। सभी को क्लियर है? ठीक है, आप लोग इसको इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। सभी को क्लियर है? अब कभी नेक्स्ट में आपको ये पूछ सकता है a cube plus b cube, तो आप लोग इसका भी फॉर्मूला देख लो, ठीक है। उस टाइम पे आपको ए प्लस बी की वैल्यू दी रखी होगी कुछ तो भी। तो चलो फिर आज हम लोग यहीं पर लेक्चर को इस एंड करते हैं। मुझे उम्मीद है ये सारी चीजें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी, जितना भी मैंने कराया अभी तक आपको सब कुछ ऑल क्लियर होगा। फिर हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, नेक्स्ट सेशन में फिर हम लोग डिस्कशन करेंगे, कंसेप्ट जो भी क्वेश्चंस हैं आपके सारी प्रैक्टिस करेंगे। बाकी कंसेप्ट आपके जो बेसिक के लेक्चर उसमें होते हैं, यहाँ पे हम लोग बस प्रैक्टिस करते हैं। जहां भी कोई डाउट है आप लोग टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लो, चीजें वहां पे डिस्कस कर सकते हो, क्वेश्चंस रिगार्डिंग जो भी कुछ है इश्यूज, ठीक है, तो वहां पे आप लोग डिस्कस कर सकते हो। बाकी कोई भी क्वेश्चन में यहाँ पे इशू है आप लोग यहाँ पे इसको फिर से लेक्चर को देख लेना, बेसिक के क्लासेस देख लेना, नहीं समझ में आए तो फिर पूछना, फिर हम लोग आपसे आपको बताएंगे जैसे भी करके, ठीक है। तो चलो फिर आज हम लोग यहीं पर एंड करते हैं लेक्चर को। पसंद आए लाइक कर देना। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखो।